हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आपके अपने YouTube channel Study Best Education में आप सभी लोगों का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज 6 अप्रैल 2020 के सभी Top Current Affairs के क्वेश्चन को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो पूरा वीडियो आप ध्यान से देखिए। किसी ने क्या कमाल की बात कही है, एक वक्त में एक ही काम करो और उस काम को करते समय अपना सब कुछ उसी में झोंक दो। चलिए फ्रेंड्स, आज का पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। विश्व में सर्वाधिक मुद्रा भंडार वाले देशों की सूची में भारत कौन से स्थान पर है? तो भारत विश्व में विदेशी मुद्रा भंडार करने वाले देशों की सूची में आठवें स्थान पर है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगर बात करें इस सूची में पहले स्थान पर कौन है, तो इस सूची में फर्स्ट पोजीशन पर चाइना है। कौन है? चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वारंटाइन से भागे कोविड नाइन्टीन से पॉजिटिव मरीजों को ट्रैक करने के लिए सरकार ने किस ऐप को लॉन्च किया है? तो सरकार ने क्वारंटाइन से भागे कोविड नाइन्टीन से पॉजिटिव मरीजों को ट्रैक करने के लिए जियो फेंसिंग मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है। तो option A is correct answer. Friends, अगर हम बात करें तो जो जियो फेंसिंग ऐप है, अगर कोई रोगी भाग कर कहीं भी जाता है तो ये डॉक्टर्स को एसएमएस और ईमेल अलर्ट भेजता है और यह ऐप भागने वाले व्यक्ति के मोबाइल टावर लोकेशन से उसको ट्रैक कर लेता है। और जनरली सरकार इंडियन टेलीग्राफ एक्ट 1885 के तहत टेलीकॉम कंपनी से हर 15 मिनट में इसकी जानकारी प्राप्त कर सकती है। डीओटी डॉट ने सभी टेलीकॉम कंपनी से मोबाइल डेटा सरकार के साथ शेयर करने के लिए Covid nineteen quarantine alert system यानी कि सी क्यू ए एस जारी किया है। अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए what is full form of C Q A S, तो क्या होता है? Covid nineteen quarantine alert system, तो इसको जारी किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहीं पर एक क्वेश्चन पूछ लेता है कि सी क्यू ए एस यानी कि Covid nineteen quarantine alert system, जो कि अभी ऊपर हमने डिस्कस किया, तो इसका इस्तेमाल करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो इसका इस्तेमाल करने वाला भारत का पहला राज्य केरल बन गया है। Option B is correct answer. अब बात करें केरल के केरल से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की, तो फ्रेंड्स जनरली केरल का गठन 1 नवंबर 1956 में किया गया था और इसकी राजभाषा मलयालम है। लोकसभा सीट की संख्या 20 है, राज्यसभा सीट की संख्या 9 है, टोटल विधानसभा सीट की संख्या केरला में 140 है। और कुल जिलों की संख्या की बात करें तो कितना है? 14, 14। और कैपिटल तिरुवनंतपुरम है। और प्रेजेंट टाइम में केरला के सीएम पिनराई विजयन हैं, यहाँ के गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान हैं। और फ्रेंड्स बात करें केरल के दो पड़ोसी राज्य कौन-कौन से हैं? कर्नाटक और तमिलनाडु हैं। लेकिन अगर हम केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप को भी शामिल कर दें तो टोटल मिलाकर 3 हो जाते हैं।
और यहीं से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि साइलेंट वैली कहाँ स्थित है? तो साइलेंट वैली जिसे शांत घाटी के नाम से जाना जाता है वो केरला में ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एशियाई युवा खेल 2021 की मेजबानी किस देश को प्रदान कर दी गई है? तो 2021 की मेजबानी एशियाई युवा खेल की चाइना को मिल गई है। Option B is correct answer. Friends, 2021 में युवा एलो युवा खेलों के तीसरे संस्करण का आयोजन 2021 में नवंबर माह में किया जाएगा। कब किया जाएगा? 2021 के नवंबर माह में। अब बात आई है चाइना की, तो चाइना से इंपॉर्टेंट फैक्ट को भी देख लेते हैं। जनरली चाइना जो है ये एशिया महाद्वीप में स्थित एक विकासशील देश है और चाइना की सबसे बड़ी एक नदी है जिसका नाम है यांगत्से नदी, जिसकी लंबाई है तिरसठ सौ किलोमीटर। और ये फ्रेंड्स पता है ये एशिया की सबसे बड़ी नदी है। अगर चाइना के कैपिटल की बात करें तो क्या है? बीजिंग। यहाँ के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग जी हैं। और करेंसी क्या है? रेनमिनबी। रेनमिनबी करेंसी है। लेकिन कुछ फ्रेंड्स को ये कन्फ्यूजन होती है कि हमने तो कहीं युआन पढ़ा था, लेकिन नहीं, जिस प्रकार से भारतीय करेंसी का एक पार्ट रुपया होता है, ठीक उसी प्रकार से युआन जो है ये रेनमिनबी का एक पार्ट है। तो इसमें कन्फ्यूजन कभी आप क्रिएट नहीं करेंगे। और यहीं से क्वेश्चन और पूछा जाता है कि चीन और भारत के मध्य स्थित सीमा रेखा का नाम क्या है? तो मतलब भारत एवं चीन के मध्य स्थित सीमा रेखा का नाम मैक मोहन रेखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कोविड नाइन्टीन के मरीजों को ट्रैक करने के लिए किस राज्य ने महाकवच के नाम से मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो महाकवच के नाम से मोबाइल ऐप महाराष्ट्र के गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है। Option A is correct answer. अब बात करते हैं महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र की कैपिटल मुंबई है और प्रेजेंट टाइम में यहाँ के जो सीएम हैं उद्धव ठाकरे जी हैं, जो कि शिवसेना पार्टी से बिलोंग करते हैं। और प्रेजेंट टाइम में गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी जी हैं। महाराष्ट्र के कुछ प्रसिद्ध नेशनल पार्क की बात करें जो कि लगभग किसी न किसी एग्जाम में पूछ ही लिया जाता है, जैसे Chandoli national park, Sanjay Gandhi national park और नेग नेगाऑन नेशनल पार्क और Tadoba national park, Gugamal national park, ये सभी महाराष्ट्र के प्रसिद्ध नेशनल पार्क हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पवित्र शहर मक्का और मदीना में 24 घंटे कर्फ्यू लगा दिया गया है, तो ये किस देश में स्थित है? तो मक्का एवं मदीना सऊदी अरब में स्थित है। Option B is correct answer. Friends, generally जो ये कर्फ्यू 24 घंटे की लगाया गया है, इसका मेन मकसद कौन क्या है सभी लोग जानते होंगे, कोरोना वायरस को रोकना ही मेन मकसद है, इसलिए 24 घंटे का कर्फ्यू लगा दिया गया है मक्का और मदीना में।
अगर हम इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की बात करें कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड, तो जितने भी लगभग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम डिस्कस कर लेते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि चीन के किस प्रांत से आ, मतलब ये कोरोना वायरस जनरली फैला, तो प्रांत का नाम है हुबेई प्रांत, लेकिन अगर शहर पूछ लिया जाए तो वुहान शहर है। तो वहीं से ये कोरोना वायरस से होने वाली बीमारी जो पूरे ऑल वर्ल्ड में फैली और उसका नाम क्या दिया गया, कोविड नाइन्टीन। और वै पता है वैज्ञानिकों ने वुहान से फैले कोरोना वायरस का नाम क्या दिया है, इसका नाम दिया है सार्स कोव टू। ये वैज्ञानिकों के द्वारा नाम दिया गया है। और आप सभी लोग जानते होंगे कि कोविड नाइन्टीन को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी डब्ल्यू एच ओ ने महामारी भी घोषित किया है। और यहीं से एक क्वेश्चन अगर पूछ लिया जाता है कि कोरोना वायरस के कारण भारत में जनता कर्फ्यू कब लगाया गया, तो 22 मार्च 2020 को भारत में जनता कर्फ्यू लगाया गया। और फ्रेंड्स क्वेश्चन क्या बन सकते हैं, कोरोना वायरस के कारण पूरे राज्य में पूर्ण कर्फ्यू लगाने वाला पहला राज्य भारत का कौन बना, तो बना पंजाब। और कोरोना वायरस के कारण लॉकडाउन करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना, राजस्थान, करेक्ट आंसर। और क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कोविड नाइन्टीन मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है, तो ये जनरली फेफड़े को प्रभावित करता है। और कोरोना वायरस यानी कि कोविड नाइन्टीन के टेस्ट का नाम क्या है, तो इसका नाम है R T P C E R, इस टेस्ट का नाम है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में पोक स्टार्स इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है, तो पोकर स्टार्स इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर महेंद्र सिंह धोनी को चुना गया है। Option A is sorry friends, option C is correct answer. Poker Stars की बात करें तो यह एक ऑनलाइन पोकर कार्टून गेम है। अगर हम एम एस धोनी की बात करें, महेंद्र सिंह धोनी जी की, तो ये आप सभी लोग जानते होंगे झारखंड की राजधानी रांची से बिलोंग करते हैं। और इन्हीं के कप्तानी के नेतृत्व में 2007 का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप और 2011 का एक दिवसीय वर्ल्ड कप का खिताब भारत ने जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। हाल ही में न्यायमूर्ति रजनीश ओसवाल किस हाई कोर्ट के न्यायाधीश बने हैं? तो न्यायमूर्ति रजनीश ओसवाल अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट के न्यायाधीश बन गए हैं। Option A is correct answer. अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें तो फ्रेंड्स जनरली ये ओसवा जस्टिस रजनीश ओसवाल जी जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट में भारत के संविधान की शपथ लेने वाले पहले जज बने हैं। और जम्मू कश्मीर के प्रथम उपराज्यपाल की बात करें कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू जी हैं। और ये कई एग्जाम में पूछा भी गया है फ्रेंड्स। और जम्मू और कश्मीर को रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 के तहत राष्ट्रपति के द्वारा मतलब वहाँ से आर्टिकल 370 एंड 35 ए को रिमूव कर दिया गया जम्मू एंड कश्मीर से। और 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर एक केंद्र शासित प्रदेश बना। और फ्रेंड्स यहीं से मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ, 31 अक्टूबर को एक महापुरुष का जन्म दिवस भी सेलिब्रेट किया जाता है, तो आप थोड़ा कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं अगर आपको याद हो तो। और जम्मू कश्मीर की कैपिटल श्रीनगर है, जो कि मई से लेकर अक्टूबर तक रहती है, और जम्मू नवंबर से अप्रैल तक कैपिटल रहती है। टोटल जिलों की संख्या 20 है, लेजिस्लेचर सीट की संख्या 114 है और लोकसभा सीट की संख्या 5 है, एवं टोटल राज्यसभा सीट की संख्या 4 है, यानी 4 है। इतने क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आपके लाइक से ही हमें नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की डिस्कस करते हैं। कहाँ की सरकार ने सभी रिक्शा चालकों को पाँच हज़ार रुपये देने की घोषणा की है? तो ऐसा दिल्ली गवर्नमेंट ने किया है। Option B is correct answer. अगर हम दिल्ली से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को जान लें फ्रेंड्स, देखिए दिल्ली, हाँ, अगर एक क्वेश्चन पूछा जाए कि नई दिल्ली जो कि भारत की राजधानी है, तो राजधानी बनाने की घोषणा फर्स्ट टाइम जॉर्ज पंचम ने 11 दिसंबर 1911 में हुए दिल्ली दरबार में की थी कि अब राजधानी दिल्ली होनी चाहिए। तो कोलकाता से दिल्ली को राजधानी के रूप में बनाया गया दिल्ली दरबार में इसकी घोषणा की गई। और प्रेजेंट टाइम में दिल्ली के जो सीएम हैं वो कौन हैं? अरविंद केजरीवाल जी हैं, जो कि आम आदमी पार्टी से बिलोंग करते हैं, और ये दिल्ली के तीसरी बार सीएम बने हैं। और दिल्ली की पहली महिला शासिका कौन है? रजिया सुल्तान हैं। दिल्ली के दो पड़ोसी राज्य हरियाणा और उत्तर प्रदेश हैं। दिल्ली में टोटल लोकसभा सीट की संख्या सात है और टोटल राज्यसभा सीट की संख्या तीन है और टोटल विधानसभा सीट की संख्या सेवेंटी यानी सत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में जाने माने किस वायरोलॉजिस्ट का नोवेल कोरोना वायरस के कारण निधन हो गया? तो बहुत ही फेमस वायरोलॉजिस्ट थी, तो ये कौन? गीता रामजी, इनका नोवेल कोरोना वायरस की वजह से निधन हो गया। Option A is correct answer. Friends, अगर हम इनकी बात करें यानी गीता रामजी की, तो विश्व प्रसिद्ध वायरोलॉजिस्ट जी का निधन हो गया। ये दक्षिण अफ्रीकी वैक्सीन वैज्ञानिक और एचआईवी रोकथाम अनुसंधान के प्रमुख रामजी औरम संस्थान में मुख्य वैज्ञानिक अधिकारी के रूप में कार्यरत थीं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कोविड नाइन्टीन महामारी का समाधान खोजने के लिए ऑनलाइन हैकथॉन यानी हैक द क्राइसिस इंडिया किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये जो जनरली ऑनलाइन हैकथॉन यानी हैक द क्राइसिस इंडिया ये है संजय धोत्रे के द्वारा लॉन्च किया गया है। Option C is correct answer.
कोविड नाइन्टीन महामारी का समाधान खोजने के लिए online hackathon hack the crisis India launch किया गया है। हैकथॉन को एक वैश्विक पहल के तहत इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी, संचार और मानव संसाधन विकास राज्य मंत्री संजय धोत्रे के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। और यहीं से एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि प्रेजेंट टाइम में केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री कौन हैं? तो कौन है? रविशंकर प्रसाद जी हैं। Next question, Asian Development Bank ने किस नाम से अपना आउटलुक जारी किया है? तो अभी हाल ही में एशियन डेवलपमेंट बैंक ने एशियन डेवलपमेंट आउटलुक 2020 के नाम से अपना आउटलुक जारी किया है। तो option A is correct answer हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते थे आज से रिलेटेड, हमने सभी को डिस्कस कर लिया। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सभी लोगों को ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स जोन में ज़रूर शेयर कर दें। यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि Daily Current Affairs के वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय के अनुसार मिल जाया करे। सभी pdf को एक साथ आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। आप लॉकडाउन का सभी लोग पालन कर ही रहे होंगे, तो चलिए आप अपना और अपनों का ख्याल रखें और दूसरे को भी जागरूक करें। जय हिंद, वंदे मातरम।